नमस्ते, shriji ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ना बेसन का और ना ही दाल का, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ स्पेशल Rava Dhokla, या इसको सूजी ढोकला भी बोलते हैं। बिल्कुल मार्केट स्टाइल, एकदम soft soft spongy spongy rava dhokla, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। और इसके ऊपर जो मिर्च का तीखापन और इसके टेस्ट में जो खट्टा मीठापन होता है वो इसके टेस्ट को और भी बढ़िया बनाता है। तो आज मैं आपके साथ उसी की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसको बनाना बहुत ही आसान है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। तो बढ़िया बढ़िया सॉफ्ट सॉफ्ट Rava Dhokla बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है एक बाउल और उसमें हमने ली है महीन वाली सूजी। जी हाँ, ये वही सूजी है जो आप नॉर्मली यूज़ करते हैं, बस इसको एक बार हमने इसे मिक्सर में ज़रा सा चला लिया है जिससे ये और महीन हो गई। इससे ढोकला बहुत ही बढ़िया बनता है। तो आप इसी तरह से महीन सूजी करके और मेज़रमेंट आप अपने घर की किसी भी कटोरी या बाउल से ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ कप सूजी, मेज़रमेंट के हिसाब से बताएँ तो मैंने यहाँ ढाई सौ ग्राम ली है सूजी। तो ढाई सौ ग्राम सूजी में हम इसमें ऐड करेंगे इतना ही छाछ या दही। तो मतलब दही आपको खट्टा लेना है और दही ना हो तो आप इस तरह का किसी भी ब्रांड की छाछ ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर, मेरे पास यहाँ पर छाछ थी तो मैंने खट्टा वाला दही लिया है। उसी मेज़रमेंट के हिसाब से लें तो डेढ़ कप ही हमने यहाँ पर लिए छाछ। इसको सूजी में अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। इससे ढोकला क्या होता है, सॉफ्ट तो होता ही है, साथ ही टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक, और नमक डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी चीनी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डाल सकते हैं भी हैं और नहीं भी। मैंने थोड़ी सी चीनी ऐड करी है क्योंकि इसमें जो ढोकला होता है हल्का सा खट्टा मीठापन होता है, तो वो इसीलिए इसमें मोस्टली डाली जाती है, लेकिन आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो बस इस दोनों चीज़ डालने के बाद हम इसको सूजी को और दही को अच्छी तरह से कर देंगे मिक्स। बहुत अच्छी तरह से इसका हमें जो इसका टेक्सचर रखना है वो बिल्कुल बेस बिल्कुल सेम वैसा ही बनेगा जैसे हम इडली का बैटर बनाते हैं। तो बिल्कुल अच्छी तरह से इसको चला करके और हम इसको रख देंगे रेस्ट के लिए मिनिमम पंद्रह से बीस मिनट के लिए। बहुत ही झटपट से और बहुत ही बढ़िया और इजी तरीके से ये रेसिपी बनने वाली है। एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं, तो आप देख सकते हैं सूजी कितनी ज़्यादा उस समय हमने जो बनाई थी एकदम उसका टेक्सचर और इस टेक्सचर में कितना डिफरेंस है, काफ़ी गाढ़ी हो गई है। तो बस अब इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे eno फ्रूट सॉल्ट। आपके पास ये ना हो तो आप रेड वाला भी ऐड कर सकते हैं, और यदि वो ना हो तो उसकी जगह आप खाने का सोडा भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ एक सैशे लिया है eno और उसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल के हम फटाफट से उसको चला देंगे, जिससे ये eno है आप देख सकते हैं कितनी जल्दी एक्टिवेट होगा। और जो मार्केट में जो ढोकले मिलते हैं ना, तो वो इसी से ही बनते हैं। इससे ढोकला बहुत ही सॉफ्ट और एकदम स्पंजी बनता है। तो आप इसको बराबर चलाते जाएं और इसको जब भी आप ये वाला स्टेप करें जब आपकी बिल्कुल फुल तैयारी हो चुकी हो। चलिए बैटर हमारा अब एकदम रेडी हो चुका है। अब इसको हम करेंगे एक ऐसे ट्रांसफ़र बाउल में जिसमें आपको इसको पकाना है। तो आप स्टील का कोई भी कटोरदान या कोई भी बाउल कटोरा जो हो, थोड़ा सा वो गहरा होना चाहिए, उस तरह का यूज़ में लें। तो मैंने यहाँ पर, मेरे पास इस तरह का बॉक्स था, मैंने ये लिया है और उसके चारों तरफ हमने थोड़ा सा ऑयल से ग्रीसिंग कर दी है, जिससे जब वो थोड़ा सा एक्टिवेट होगा, फूलेगा तो वो चिपकेगा नहीं। तो इस तरह से आप इसको ऑयल को बिल्कुल अच्छी तरह से पूरे पे लगा लें और उसके बाद सारे बैटर को इसमें कर दें। तो मैंने यहाँ आप देख सकते हैं सारा बैटर इस कर, जो हमने ये बर्तन लिया है उसमें कर दिया है और इसको अब हम रखेंगे पकने के लिए। तो मैंने यहाँ पर पहले ही गैस पर एक इस तरह की कोई आप कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं या मेरे पास इस तरह का एक पैन था, उसमें पानी गर्म करने रख दिया था और उसके ऊपर हम लगाएंगे कोई भी कटोरी या आपके पास स्टैंड हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके ऊपर हम रख देंगे बर्तन जिसमें हमने बैटर तैयार किया है और इसको पकने के लिए रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। मीडियम फ्लेम पर इस तरह से आप उसको पकने दें, जिससे सूजी अच्छी तरह से सिक जाएगी, पक जाएगी। उसके बाद हम इसको ओपन करके देखेंगे। आप एक बार बीच बीच में ज़रूर देखते रहें कि वो बैटर हमारा कितना फूला है। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं। आप धीरे से अब इसको ओपन करके किसी भी कपड़े से पकड़ के देखें, क्योंकि ये गर्म होगा बर्तन। और ये देखिए कितना अच्छी तरह बैटर कितना अच्छा परफेक्ट बना है। आप किसी भी टूथपिक से, चाकू से इस तरह से प्रेस करके देखिए, यदि बीच में से थोड़ा सा भी बेस यदि चिपक रहा है तो उसको दो चार सेकंड और पकने दें। तो मेरा थोड़ा सा कम था, मैंने दोबारा इस तरह से इसको पकाया है, तो आप देख सकते हैं अब ये एकदम परफेक्ट है। अब गैस से उतार के इसको ठंडा होने के लिए रख दें। आधे घंटे में मिनिमम कम से कम इसको ठंडा होने दीजिए। ये अब ठंडा हो चुका है। अब हम इसको करेंगे प्लेट में ट्रांसफ़र। ये इस तरह से पूरे बर्तन को कर दीजिए उल्टा और इस तरह से ठोक कर एक ही बार में निकल जाएगा। तो ये देखिए कितनी ईजिली और एकदम सॉफ्ट ढोकला बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट है, अच्छी तरह से सूजी भी पक चुकी है। बहुत ही झटपट से सुपर सॉफ्ट ढोकला हमारा तैयार है। अब मेन है इसका ऊपर का तड़का। तो चलिए तड़का तैयार करने के लिए एक पैन में हमने लिया है थोड़ा सा ऑयल और गर्म होने के बाद इसमें हमने डाली है कुछ करी लीव्स और, और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी और आधी कटोरी लेंगे चीनी, क्योंकि इसके ढोकले के ऊपर का यदि तड़का बढ़िया ना हो खट्टा मीठा टेस्ट लाने के लिए तो ये आप ज़रूर ऐड करें। और थोड़ा सा ज़्यादा लें, क्योंकि बाज़ार में आपने मार्केट में देखा ही होगा ढोकला जो होता है थोड़ा स्पंजी के साथ साथ हल्का सा थोड़ा सा बहुत ही बढ़िया इसमें लचीलापन सा आता है, तो वो इसी से ही आता है कि उसका छौंक बढ़िया होना चाहिए। तो पानी हमारा जब तक खौल रहा है, इधर हमने ऊपर लगाएंगे हम इसके राई का तड़का। तो यहाँ पर एक ऑयल में थोड़ी सी राई को चटकने के बाद इसी पानी में हम ऐड कर देंगे। तो ये लीजिए, तो बहुत ही बढ़िया ये तड़का बनकर तैयार हुआ है। और सबसे ज़रूरी बात, इसमें आप राई के साथ कुछ हरी मिर्च भी छौंक में ऐड कर सकते हैं। मेरे पास कुछ छुकी हुई हरी मिर्च थी तो मैंने इसमें वही ऐड कर दी है और थोड़ा सा डाला है लेमन जूस, नींबू का रस। ये ली, ये वाली छुकी हुई हरी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं या आप राई के साथ भी इसको ऐड कर सकते हैं। तो बस तैयार है हमारा गरम गरम ढोकले के ऊपर लगाने वाला तड़का। इसमें करी लीव्स का, राई का, नींबू का, सबका और चीनी जो डाली है, नींबू जो डाला है, इन सभी का खट्टा मीठा टेस्ट और मिर्च से तीखापन जो आएगा ना, बहुत ही बढ़िया आएगा।
तो ये लीजिए।
ये तड़का अब इस ढोकले के ऊपर इस तरह से चारों तरफ से फैला देंगे। बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी, खट्टे मीठा टेस्ट, मिर्च का तीखापन, मार्केट जैसा एकदम Rava Dhokla तैयार है। अब इसको आप अपनी चॉइस के according rectangle shape, square shape या किसी भी शेप में कट करके सर्व कीजिए। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही झटपट से बनने वाली सुपर सॉफ्ट Rava Dhokla या सूजी ढोकला। इसको आप मेरे इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझको कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपसे ये कैसा बना और आपको कैसा लगा।